अगर आप जार्खन में जार्खन जार्खन से लिए इंग्लिश की तयारी कर रहा है तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है कि आप जानते हैं कि जार्खन जारी किया गया है उसमें दोनों का लगबख से लिए गया है तो मैंने पिछले वीडियो में सोट स्टोरी सेक्षन के सिख्थ इस्टोरी दब्यस्मेंट रूम के राइटर ग्राहम गिरिन के बारे में डिटेल से डिसर्ट किया था अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप यूट्यूब म बारे में दोनों वीडियो को आप देख लेंगे तो आपकी प्रिपेशन बहुत अच्छी हो जाएगे क्या आप जानते हैं कि सिर्फ जो है वह उसके राइटर के वर्क से कोसन नहीं आएंगे बलकि उससे जो है उसके राइटर जो है उससे सम्मंजद भी कोसन एक जाम में तो आप दोनों को अगर देख लेंगे यानि दा बेस्मेंट रूम को देख रहे हैं इसके राइटर ग्राहम के बारे में मैंने अलग सेपरेट वीडियो बनाया है उसको यूटूब में जाकर देख लेंगे आपकी प्रिपेशन ठीक से हो जाएगी तो आज हम लोग इस वी पर बात नहीं करता हूं या बहुत सारे लॉंग लैंदी को सेटा मैं सीधे आइसे इसे टॉपिक पर वीडियो बनाता हूं अध्यक्वाइब करा ओएटा हुरें वहत्ति पूछे जाते हैं तो चलिए हम लोग समझते हैं दा बेस्वेंट रूम है क्या यह तो याद रखें ठीक है अगर हम कि दिन याद रखनेंगे और यह एक स्टोरी है तो यहां से किस तरह से कुछे जा सकते हैं उस पर हम लोग डिटेल से डिस्क्स करेंगे अगर आप एंड तक बने रहेंगे तो इससे जो भी ऑब्जेक्टिव कोशन एक्जाम में पुछे जा सकते हैं वह इसी म इसको दो बार जो है पब्लिश किया गया था देखेंगे पर्स्ट आइम जो है प्लिट इन नाइटीन फॉर्टी सेवन यानि फर्स्ट आइम जो है उनीस सो सेटालीस में इसको किया गया था पब्लिश अपीर हुआ था ओके और किसमें किया था इन हीज कलेक्शन आप 19 इसमें था पॉले तो उनीस से जो है उनके कलेक्शन में 1947 में दवेस्ट में रूम को पब्लिश किया घया था यानि अ लोग देखने लगे उसको पढ़ने लगे सेकंड पॉइंगे पब्लिश जिन इसको पॉब्लिश कब किया गया परकासित कब किया ऑके तो 1954 में याद तो उसके क्लेक्शन में कितने स्टोरीज थे तो 21 स्टोरीज आप समझ चुके हैं दोनों को दोनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सेटिंग पुछा जा रहा है कि यहां देखेंगे ग्रेट बेलगरेविया हाउस तो इस पॉइंट को याद रखेंगे बेलगरेविया हाउस जो है बहुत बड़ा बंगला टाइप को होता है उसी पर जो है सेट है पूरी कहानी उसी पर जो है आधारित है बेलगरेविया हाउस स्टोरी बेस्ट रूम इस बेस्ट रूम इस बेस्ट बेलगरेविया हाउस इस पॉइंट को देखेंगे पी और जी को किस पर्सन में लिखा गया है तो थार्ड पर सब्सक्राइब निएरेटर कोई और है आपको कहानी बता रहा है तो इस पॉइंट से देखेंगे यानि आपको आप से से सटेंगर पूंशन पूशा जा सकता है बेस्मेंट रूम को नहीं है कहां पर इसका टेक्स प्लेस होता है तो यहां पर बेल फेलगे भी आ इसको याद रख लेंगे symbol जो है इस the basement room का symbol सबसे बड़ा कौन सा है तो यहाद रखेंगे green based door symbol के रूप में यहाँ से कोशन आप से पुछा जा सकता है next point को देखेंगे kind यानि यह किस kind किस तरह का story है okay what kind of story the basement room is तो यहाँ रखेंगे psychological short story यह psychological एक्तरे का एक seven years old जो बच्चा होता है उसका psychology को यहाँ दिखाया गया है इसलिए psychological short story आप इसको कह सकते हैं theme innocence है यानि 7 साल का बच्चा आप जानते हैं कि वह साथ साल का बच्चा जब होता है तो बहुत innocent होता है बहुत ही मासूम होता है इसलिए इसका इनोसेंस है, इमेजिनेशन है, इमेजिनेशन आप इसको आगे कर लेंगे, ज्यादा इसपेस नहीं था, इसलिए मैंने इमेजिनेशन पर भी आधारित है, बच्चा साथ साल का बच्चा बहुत इमेजिन करता है, कलपना करता है, कलपना पर आधारित है, और ब सोन देखेंगे बहुत इंप्रटेश्ट पॉइंट इन पॉइंट है यानि यहाँ से याद रखेंगे मास्टर फिलिप लेन इसमें चार-पांच ज्यादा चार-पांच जो है में करेक्टर इसको मैं ने इस पर इंक्लूड किया अगर आप लास तर देखेंगे तो चारों पांचों के रेक्टर को आप समझ जाएगा निसी करेक्टर से कोशन बहुत जादा पुछे जाते हैं तो पहला जो है आप पूरा नाम याद रहेंगे और किस तरह का बच्चा होता है इनोसेंट बॉइ होता है मासूम बच्चा होता है तो यहां से इस पॉइंट से पुछा जा सकता है आपको कि किस तरह का बच्चा था इनोसेंट बॉइ था को देखेंगे मिस्टर बैंस तो यहां हम लोग पहला क्रेक्टर किसको पढ़े मास्टर फिलिप लेंड दूसरा क्रेक्टर बैंस तो यहां पर जो है मिस्टर बैंस जो है मिस्टर बैंस याद रखेंगे यहां पर दो दो तो यह कौन है मिस्टर बेंस का हस्बेंड है बटलर एंड ट्रेंड ऑफ फिलिप यहाँ याद रखेंगे बटलर में से होता है सर्वेंट उसका देख रेक करने वाला किसका बटलर है तो मांनता है याद रखेंगे यहां से कुछा चाहता है फिलिप बेन्ट लेंब काह darauf दे जाए जाएगा वस्में स्पन मिस्टर बेंड रखेंगे तो जहे कोन है हस्टर मिस्टर सब पstatल trabalho है का है दोस्त भी है मैंटर को आप के लेंगे है आप को फैर होता है किस के साथ होता है यहां से आपकोको सब्सक्राइब किसके साथ था तो आप इमी के साथ था उसकी वाइफ कोन की मिस्स बेंग की तो मिस्स बेंग ती तो यह इसका जो होता है तो यह रह रहा कि उसको समय समय पर क्या स्टूरी सुनाता है और किसके बारे में अफरीका में जो अफरीका में उसके बारे में तो यहां से आपको कुछा जा सकता है कि वू टेल्स दे स्टोरी आफ अबाउट इड़ेंचर इन अफरीका तो कौन बताता है मिस्टर बेंच और कहां कब बताता है और कि आफ्रीका का क्या बताता है इस बताता है उसी एक पॉइंट में चार पांच पॉइंट है तो आप याद कर लेंगे नेस्ट को देखेंगे यह यहीं इनिए इस्टोरी आझाल के सब्सकर अतरधुत इसाल का है और वह समझेंगे तो Свं लोगा तीन के अभी तक सीकते हैं मिस्टर बेंच और तृस्रा मिसिस बैंस बैंस सो यह तर रहरे कि उसको क्या करता है है उसको बहुत पुछ जादा पसंद करता है तो यह स्टोरी बताता है समझ समझ पर इसको घाने यह देता है देता है कि तो देता है उसको दीठ जाता लिए वे देता है इसलिए उसको दोस्त ben यह बहुत क्थरीक्ट थी ऊपिसलिए बेस्ट अप इसको पसंड नहीं करता है नेंस्ट पॉंट को देखते हैं कि इस्टोरी बेस्ट ऑंदा टॉम्हाटिक एच्पीयंस ओफ फिलिप लेन ओके इसको अहुंग चुके तो यह जो कहानी है, साथ साल का बच्चा के साथ जो घटना घटती है, तो यह बहुत दिनों तक इसके साथ बना हुआ रहता है, कितने दिनों तक बना रहता है? उस समय भी 67 के एज में भी उसको याद दिलाती है, प्रेशान करती है, तो यहां से आपको कोशन पुछा जा सकता है, कि साथ साल याद रखेंगे 7 एज, 7 एज से में प्रेशान है बच्चा, 7 एज का बच्चा है, स्टोरी अब सुरू होता है तो, और वो जब डाइंग एज ह होता है, उसका जब डाइंग आवस होता है, जब मरने के कगार पर होता है, कितने साल का? 67 एज का, उस समय भी यह घटना, उसको यह बच्चपन के घटना उसको प्रेशान करती है, तो यह 67 फिगर को याद रखेंगे, ओके, नेस्ट पान को देखेंगे, यहाँ से आपको पूछा जा सकता है, जिसको फॉर्ट नाइट का जाता एक बात होता है कि वह अपने घर अपने बल्गरेविया हाऊस में अपने नोकरों के साथ Mr. and Mrs. Benz कर साथ रह रहा होता है और दो और है दो और नोकर थे याद रखेगा इस पॉइंट को भी आप याद रख लेंगे मेमरी कर लेंगे तो एक और जो है नस होती है nurse और आर ऐसी नस होती है एक नस सिस्मिस वी यह ने उसको छोड़ दी चोड़ दिया मुर्स आहिए और यह थे आप यहां पे और दो डूर जा रहा है या उसको डिस्मिस हो गई अपने जोब से त्याग भी है यहां हो सकता है उसको छुड़वा दिया गया है नई एक नर्स से देखभाल के लिए मास्टर फिलिप लेन के देखभाल के लिए उसको एपाइटमेंट किया है लेकिन अभी तक वो जोएन नहीं की है यार दखेंगा तो यहाँ पे जो है मास्टर फिलिप लेन कहां पर रहता है मिस्टर ने मिस्टर बर्टलर के साथ परेंट के साथ बलगरी आउस में रहाऊस में रहता है और उसके माता-पीता जो है यानि उसका पैरेंट्स जो है करें वह हॉलिडी पे जाते हैं तो कितने दिनों के लिए जाते हैं तो घर में अकिला रह जाता है और यहां पर वह किसके साथ रह रहा है अभी ततकाल जब उसके माता पिता चले जाते हैं तो यहां से मिस्टर और मिस्स बेंस के साथ इस पॉइंट को याद रखेंगे यहां पर याद रखेंगे इस पॉइंट को बहुत इंपॉटेंट यहीं से जो है एक चैंजिंग आ जाता है स्टोरी में हैं तो जब वह अक्यला रह जाता है बल्गरिया बल्गरेविया हाउस में मिस्टर यंट मिस्सs बैंस के बाद के साथ तो उसके माता-पिता जब जब गहर छोड़ देते हैं मुलब बैके सन में जाते हैं तब इसको जो फिर्ड़म मिलता है एक तरह का एक आजादी मिलती है और यहां पर मैंने यूज किया है यहां जिन्दगी जिन्दगी नहीं जिन्दगी जिन्दगी शुरुआत करता है क्योंकि वह फ्रीडम मिल जाता है ममा पापा से आगे हम लोग देखेंगे कैसे इसको फ्रीडम मिलता है क्याता है कि federal से शुवाइन कर सकते हैं तो इसके शर्वेंट कर सकता है यहां पर गळवरी जब इसके म मत नहीं चले जाते हैं तो फुरी हो जाता है तो वह पूरा भर को पूरा घर को पूरा घर को देख लेते हैं किस तरह का मेरा घर है तो यहां से आपको कुछा जा सकता है कि जब वह आजाद हो जाता है मामी पापा के पैरेंटल कंट्रोल से जब उसके मापा पाप चले जाते हैं 14 देज के लिए तो वह क्या करता है तो वह सबसे पहले करता है क्या है कि वह चला जाता है फूब वाला पैर्फिय दोर के माधियम से जब को सबसं element डूकendal में चला जाता है तो यह जाता है और झ treaty जवल्द्रुक्त रूम होता है उस रूम में चला जाता है मिस्टर बेंस को खोजने की कोशिश करता है उसके साथ जाएंगे घुमेंगे पुरा घर को देख लेंगे एक्सप्लोर करने की कोशिश करता है यानि आप समझ सकते हैं कि गहर जो है बहुत लंबा चौड़ा बिल्डिंग तो उसमें एक डिवाइडिंग लाइन है जिसमें इधर रह सकते हैं घर के मालिक इधर रहेंगे और नोकर उधर रहेंगे इसमें ज्ञादा प्रोष नहीं होगा यानि ज्यादा कभी यह नहीं है तो यहां से आपको पुछा जा सकता है कि green base door है क्या तो एक dividing line है और किसको divide करता है master और servant को रहने के place को okay it separates the world of innocence from the world of knowledge okay love head child and adult तो यह separate करता है dividing line है एक dividing line है एक तरफ एक तरफ क्या है एक तरफ ऐसा world है जहां पर जहां पर innocence है okay innocence है बोले तो बोले तो मासमियत है और दूसरी तरफ क्या है दूसरे सा यहां innocent है dividing line है green base door दूसरे तरफ है knowledge का जिवन जिन्दगी है एक तरफ love है इस पार love है तो इस पार head है नफरत है यानि प्यार एक तरफ एक तरफ नफरत है एक तरफ है man है तो यहां आप समझ चुके होंगे कि green base जो है डोर डिवाइडिंग लाइन है तो यह दो तरह की चीजों को क्या करता है इंडिकेट करता है division करता है separate करता है master और पहला तो पॉइंट है master servant को अलग करता है नफरत और प्यार को अलग करता है और और क्या फांड से new world behind the green base of the miel जो है तो यह जो है जब जैसे ही चला जाता है यानि यह जब क्रोस करता है green base door क्यों जब पार ज़ता है प्रोड को पार चला जाता हो जाईन को इस पर जैसे ही प्रोड पर तो यह नए नए दुनिया में चलाजाता नई दुनिया लगता है कि यह तो नीव वर्ड है ही इंटर्स इन इस एडल्ट वर्ल्ड ओके वियर मिस्टर बैंसे इस रीडिंगे नीज्ड़ पर तो वह खोज रहा होता है मिस्टर बैंस को खोजने के लिए बेस्मेंट रूम में चला गया आता है लेकिन वह नहीं मिलता है देखेंगे आप उसके नई जिन्दगी मिलती है एक नई दुनिया मिलती है और ही इंटर्स इन एडल्ट वर्ल्ड में इंटर्स जैसे ही उस लाइन को क्रोस करता है तो एक नई दुनिया में किस तरह की वर्ड में आपरेस्ट करता है एडल्ट वर्ड में उसको लगता है य जैसे गिन सिएट वोड में करता है और जहां से भी आपको स्वी पूछा सब्सक्रार करते हैं जैसे दी डूनी अब जुस में चला जाता है तो वह क्या मिलता है हुआ हो cognitiveりました किया कर रहा होता है इस पधार इस पमेस्ट पर उसके 7a कौशा जाएगा कि mister but he was very happy in the new world अप्ते हो जाए देलाइट Яपी हो जाता है in the new world and things और सोचता है वो कहता है कि यहीं जिन्दगी है कितना मस्त जिन्दगी है यार आप समझ सकते हैं उसको लगेगा कि बहुत अची जिन्दगी है तो इस पॉइंट को याद रखेंगे जैसे ही वो क्रोज करता है dividing line को green base door को तो नई दुनिया में परवेश करता है और वो क्या कहता है कहता हैस्ट को याद रखेंगे यही जिन्दगी है मेंस्ट जिन्दगी है यहीं kernel आप indent टो होता क्या है कि यह तो होता क्या है कि मिस्टर व क्शलिश वांख सेंट करेंगे मिस्टर देंग को तो उस समय ये बात सुन रही होती है कौन सुन रही होती है Mrs. Benz यानि Mr. Benz की wife वो कुछ काम कर रही होती है घ्रेलू काम कर रही होती है डॉमस्टिक को जो works होते है ladies का वो काम कर रही होती है वो कहती है नो नो don't take him to another room या another place उसको मत ले जाएए कहता है Mr. Benz को चलो हम को घ्रे ले जाओ कहीं तो रोकती है तो यहां साब को कोशन पुछा जा सकता है फिलिप लेन जब Mr. Benz को वाक के लिए कहता है कि चलो हम लोग घ्रे जाते है तो कौन रोकता है Mr. Benz को तो Mrs. Benz लोकती है रीघ्र पंर लोगेंगे एलगे नहीं जाता है तो रहने से नहीं ले जाता है भाग जाता है ला जवन किसके हो सिलिफ उसके बेलगरिया वहाँ उससे भार जाता है इसके पोड़ा जाता है एंड इंड इंटर्स नी वर्ल्ड ओके एलों और वह नई दुनिया में अकेला परवेस्ट करता है उसके साथ कोई नहीं रहता है उके इंजॉआ पुरा करता है तो यहां से आपको कोश्र पुछा जा सकता है कि मास्टर फुलिप लेन परवेस्ट करता है किया करता है वह वाग से इदर से उधर गूम रहा है, road में गूम रहा है, street में गूम रहा है, okay, the zoo चला जाता है, okay, शीडिया घर चला जाता है, the sweet shop, okay, sweet shop वहाँ पे मिलता है, उसको वहाँ चला जाता है, तो टी shop भी कहीं कहीं book में मिला, लेकिन आप इसको देख लेंगे, tea shop है या sweet shop है, okay, तो यह घूमने लगता है, अकिला घूमने लगता है, कहाँ कहाँ जाता है, देखेंगे, road में, he moves, वहले तब फिलिप मूब्स on the road, street, the zoo, the sweet shop, okay, और फिलिप find Mrs. Benz with a girl in sweet shop, इमी, okay, याद रखेंगे, तब यह अकिले जब जाता है, उसके साथ Mr. Benz रोक लेती है, Mr. Benz नहीं ले जाएगा, कहीं बहात, तो वह जैसे ही जाता है, वहाँ sweet shop में Mr. Benz को पाता है, वह कौन फिलिप पाता है, और Mr. Benz को जब पाता है फिलिप, तो वह एक लड़की के में, और वह लड़की कौन थी, इमी थी, यानि Mr. Benz अपनी girlfriend, इमी को sweet shop में ले जाके अपना enjoyment कर रहा था, कुछ खाना हो ना खा रहा था, ना breakfast कर रहा था, उसी समय जैसे ही फिलिप आता है, तो देखता है दोनों को, किसको Mr. Benz और इमी को देखता है, क्योंकि मैंने पहले Mr. Benz को affair था, love affair था, किसके साथ? Affairs है, इमी के साथ, तो यहां से आपको question पुछा जा सकता है, कि जब वह फिलिप जाता है, स्वीच सॉप में, तो किसको देखता है, तो Mr. Benz को देखता है, किसके साथ देखता है, तो एक लड़की के साथ देखता है, उस लड़की का क्या नाम होता है, इमी होता है, इसको कभी कहा था, कि मेरी एक इमी है, और वो मेरी भतीजी है, तो यहां पे भी कोसित पुछा जा सकता है, आप याद लगेंगे, इमी को अपना नीश बताता है, ठीक है, क्या बताता है, तो अपने आपको छुपाने के लिए कहता है, कि मैंना यह कहीं बात जो है बोलना दे मिस्टर बेंस को नहीं तो फिर जगड़ा हो जाएगा आपस में हम लोगा जो मेरिटल से वह खतम हो जाएगा ओके तो जब यह देखता है मिस्टर बेंस को किसके साथ इमी के साथ तो मिस फिलिप भी थोड़ा नटकट बच्चा है नौटी बउ सुचता है कि यह मिस्टर बेंस और इमी सुचता है कि इसकी वाइप आगी और वह जहाए उसको मिमिक्री करता है उसका फन करता है मजाक उड़ाता है और फिर देखता है कि वहां मिस्टर बेंस नहीं है तब फिर बुरा लगता है कि मैंने हाट उसको क्यों उसकी हाट को कौँन सुचता है फिलिप सुचता है क्योंकि फिलिप लब करता था किसको हैं टरह का और इसका फ्रेंड थाकर याद रहेंगे नेक्ट बांड़ेंगे तो फिलिप बहुत ज्यादा एक्साइटेड में बहुत जानने के लिए कि वह लड़की है कौन लगती है क्योंकि साथ साल का बच्छा समझ नहीं पाता बहले वह एडल्ट वूर्ड में या नीव वर्ड में इंटर कर चुका है लेकिन उसके दिमाग में कोसिन आता हुई इस तो इस पाइंड को भी याद रखेंगे कि फिलिप जब की मिस्टर में को स्वीज कोई या टी वेंगे तो क्या कहता है जाए tip के यहいきます को मिस्टर में और के साथ indicated मूझे अब यह बत जो है न जाकर तुम को नहीं बताना मिसस बेंस को नहीं बताना कि हम जब मिले थे वहां तो एक लड़की के साथ वह चाइपी रहा था या स्वीट खा रहा था ओके इसके लिए जह है उसको जहां एक तरह का कुछ गीफ्ट भी देता है लेकिन होता है अन्फॉर्टूरेटली होता है अपने अपने लिए जानबूस कर नहीं कहता है वह उससे अचानक मुह में आ जाती है कि मैंने देखा था मिस्टर बेंस को इमी के साथ स्वीट सॉप में इसके लिए उसको एक गीफ्ट भी देती है मैं को ने गिफ्ट देती है कून देती है तुमने बात बताई अब हम उसका कलास लेए म सेट को बताने के लिए अगाने के लिए जब बताता है मास्टर फिलिप लें और याद रखेंगे को लिए बनस सबसे जळादा अगर ससे लड़ता है בार मिसिस बैंस से ड़ता है और किस Arrow में नाइटमेरके रूप में ऑसके सामने लिए ओऊ सब्सक्राइब कर दोनों के बीच में एक स्क्रमबल होता है एक तरह का फाइटिंग होता है किसके किसी में मिस्टर और मिसस बिन में दोनों हजबन वाइफ में लड़ाई चल रही है और इतिफाक से होता है क्या है कि वह गिर जाती है किसी तरह पुछ कर देता होगा गिरती है जैसे ही तो वह लगता है कि ऐसे डाइज हो जाती है यानि मर जाती है लेकिन मर जाती है तो वह साथ साल का बच्चा उस सोचता है साथ साल का बच्चा इतना मासूम होता है कि उसको फिलिप लेन को ये भी नहीं पता होता है कि वो जाय मिस्टर मिसिस बेन मर चुकी है यानि डाइज हो चुकी है इसको ये नहीं पता होता है और उससे डरा हुआ अभी भी है, मरने के बाद भी डरा हुआ है, कि कहीं Mrs. Benz वापस आके मुझे मार ना दे, हम को डांट ना दे, तो यहां से आपको पुछा जा सकता है, कि क्या हुआ था, इसमें जो कौन है, डाइंग करेक्टर कौन है, मरने वाले करेक्टर कौन है, तो गटना को देखता है, तो वो बहुत ज़्यादा डर जाता है, इसकेड हो जाता है, टेरिफाइड हो जाता है, और वो भागने लगता है, भागते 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 वो बहुत दूर चला जाता है, जाने के बाद वो इसकेप हो जाता है, और फाइनली इतना दूर चला जाता है कि फाइनली अपना बेलगेरे भी आऊ से बाहर की दुनिया से बाहर और भाकते-भाकते बाहर चला जाता है तो लास्ट में उसको होता है राल लास्ट में उसको महसूस होता है कि मैं खो चुका हूं I'm lost頭 totally लोस्すको देखता है कई लगता है कहीं किस दुनिया में आ गया है तो उसको है मंखoration में गार जाता है कई चे लौह में फिर उसको लगता है हमको पिर्षान ना करें उठने के बाद फिर आ जाएगी जाता है पुलिस उसको खोजकर वास लाती है कहा लाती है तो यहां पर रेख़कर पांस रेख़करउ पहला करेक्टर फोर टेगोनिस्ट है म Jest मस्टर फिलिप लेंड ऐसाल चड़शा है इनॉसेंट है बहुत about बस और फॉर्थ जो है आपका Mr. and Mrs. Ben होई है और फिर्थ जो हो गया आपको ना जाएगा पुलिश यह जो है इस तरह से कहानी खतम हो जाती है यह आप समझ चुके है इस जगह पर क्या करता है फिलिप डिसाइड करता है कि I will keep no more secrets even of Mr. Benz कहता है कि from today I will not keep any kind of secrets for even Mr. Benz Mr. Benz से बहुत जादा प्यार करता है कि आज की बाद हम ना किसी का secret को अपने दिल में नहीं रखेंगे ना दिमाग में रखेंगे मेरा दिमाग सिर्फ फटता जा रहा है secrets को कौन सा secret रखने के लिए कहा था कहा था कि तुमना इम्मी मिस्टर बेन को देखा था प्यार करते हुए एक साथ लवे फियर था इंदनों के साथ टी शॉप में मिला था या स्वीट शॉप में देख लेंगे आप ओके तो मिस्टर बेन कहता है कि इस सीज को नहीं बताना secret रखना उस secret को अपने दिल में दिमाग में नहीं रख पाता है, फ्रेस्टेटेट फिल होता है, उसको बहुत बुरा लगता है इस तरह से कहानी खतम हो जाती है और I hope आप समझ चुके हैं दो से तीन बार आप वीडियो को देखेंगे और एक दो बार देख लेंगे तो आपको सारा समझ, सारा एक तरह का थीम या कह सकते हैं, एक तरह का समझी आपके दिमाग में आ जाएगा और इससे समझे जो भी एक पुछे जाएंगे, आप एजी वे में अंसर कर पाएंगे, लेकर आप ज़रूर देख लिए जाएगा, The Basement Room के राइटर The Graham Green का जो वीडियो है YouTube में अवेलेबल है, आप देख सकते हैं Keep watching my videos, मिलते हैं नेक्स वीडियो में Thank you, Have a nice day